નમસ્તે મિત્રો, Gujarati Study and Education ચેનલમાં તમારા દરેકે દરેક મિત્રોનું હાર્દિક સ્વાગત છે। તો આજે આપણે વિડીયોમાં જોવાના છીએ धोरण दस, કઈ છે धोरण दस અને વિષય છે हिन्दी। તો हिन्दी વિષયની અંદર આપણે આજે પાઠ નંબર એટલે કે કાવ્ય નંબર એક જોશું, જેનું નામ છે જેનું નામ શું છે કાવ્ય નંબર એકનું? प्रभुजी तुम चंदन हम पानी। અને એ કાવ્યના જે સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો છે, તો સ્વાધ્યાયના તમામે તમામ પ્રશ્નોનું આપણે આ વિડીયોમાં સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવાના છીએ. તો વીડિયો પૂરેપૂરો જોજો. શરૂઆત કરીએ વિડીયોની. પ્રશ્ન નંબર એક તમારી સમક્ષ છે. निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो देखिए उसका पहला सवाल आपके सामने है, प्रभु चंदन है तो भक्त क्या है? तो देखिए उनका आंसर आपके सामने रखा गया है। प्रभु चंदन है तो भक्त क्या है? पानी है। क्या है? पानी है। दूसरा सवाल, भक्त दीपक बनकर क्या चाहता है? तो उनका आंसर आपके सामने है, ये रहा। भक्त दीपक बनकर जलना चाहता है। क्या चाहता है? जलना चाहता है। तीसरा सवाल, सोने का महत्व कब बढ़ता है? तो उनका आंसर देखिए, सोने का महत्व तब बढ़ता है जब सोने संग सुहागा मिलता है। सवाल नंबर दूसरा देखिए, निम्नलिखित प्रश्न के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए। कितने? दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए। तो सवाल नंबर आपके सामने है, भक्त किन किन उदाहरणों द्वारा समझता है कि मैं प्रभु के निकट हूँ, अपने शब्दों में लिखिए। तो उनका आंसर आपके सामने ये रहा। देखिए क्या है, भक्त अपने आप को प्रभु के निकट होने की बात समझाने के लिए विभिन्न प्रतीकों का सहारा लेता है। इन प्रतीकों में चंदन पानी, घन मोर, मोती धागा, दीपक बाती तथा स्वामी और दास का समावेश करता है। इन बाबतों का समावेश होता है। सवाल नंबर तीसरा, उचित जोड़ बनाइए। तो देखिए अ और ब आपके सामने है, तो अ में क्या है? अ में है चंदन, धनबन, दीपक, सोना और भक्त। और ब में है मोरा, बाती, पानी, रैदास और सुहागा। तो क्या करना है, अ और ब दोनों को क्या करना है, उचित जोड़ बनाना है। देखिए आपके सामने ये रहा जोड़। देखिए आंसर है चंदन, तो क्या आएगा? पानी। धनबन तो आएगा मोरा, दीपक तो बाती, सोना तो सुहागा और भक्त तो रैदासा। तो दोस्तों इधर इसी काव्य में जो स्वाध्याय के सारे प्रश्न दिए थे उनका सारे प्रश्नों का इधर हमने सॉल्यूशन पा लिया है।
तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आया हो, यूज़फुल लगा हो, अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपकी जो भी कमेंट है वो भी आप कमेंट कर सकते हैं और आपके दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। लास्ट में अब तक आपने इस चैनल को यानी कि Gujarati study and education channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन दिया है उनको भी आपको प्रेस करना है, यानी कि जब भी इस चैनल में कोई नया वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप वीडियो देख सकेंगे। तो दोस्तों इसी वीडियो को फर्स्ट से अंत तक देखने के लिए आप सब दोस्तों का मैं दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।